बोली दुर्गा मैया की जय। भक्तजनों, मैं आपको दुर्गा सप्तशती का तेरहवा अध्याय सुना रही हूँ। ऋषि बोले, हे राजन, इस प्रकार मैंने देवी जी का उत्तम महत्व में तुम्हें कह सुनाया। जिसने इस जगत को धारण कर रखा है, वही देवी विद्या उत्पन्न करती है। उसी भगवान विष्णु की माया ने ही हे राजन, तुमको इस वैश्य को तथा और भी विवेकवान जनों को मोहित कर दिया है। यह पहले भी मोहित थे और आगे भी मोहित होंगे, इसी प्रकार दूसरे भी मोहित होंगे। इसलिए हे राजन, तुम उस परमेश्वरी की शरण में जाओ, क्योंकि वही देवी इस प्रकार आराधित होकर मनुष्य को भोग, स्वर्ग एवं मोक्ष प्रदान करती है। मार्कंडे जी बोले, इस प्रकार ऋषि के वचन सुनकर उस राजा सुरथ ने प्रशस्य व्रतों का पालन करने वाले महाभाग मेधा महर्षि की प्रणाम किया। वह राजा जो ममतादायक राज्य के छिन जाने पर बहुत खिन्न हो चुका था, तुरंत ही तप करने के लिए चला गया। हे महामुनि, वह वैश्य भी तप करने चला गया। अंबिका के दर्शन के लिए नदी के किनारे बैठकर तपस्या करने लगे। वह वैश्य देवी जी के परम उत्तम सूक्त का जाप करने लगे। इस प्रकार उन दोनों ने देवी की आराधना करने के लिए नदी के किनारे मृतिका की देवी जी की एक मूर्ति बनाई। फिर पुष्प, धूप, दीप, हवन, तर्पण आदि से धीरे धीरे आहार थोड़ा करते हुए निराहार होकर एकाग्रता से देवी जी में मन लगाकर देवी जी की आराधना करने लगे। उन दोनों ने बलि प्रदान के समय अपने अंगों के रुधिर को प्रोक्षण किया। इस प्रकार संयम पूर्वक तीन वर्ष पर्यंत आराधना करते रहे। तब तो जगत को धारण करने वाली देवी ने प्रत्यक्ष होकर दर्शन दिया। तब राजा ने चंडिका देवी जी से बोली, हे राजन, तुम कुलनंदन वैश्य, तुम दोनों जिस अभिष्ट की प्राप्ति के लिए मेरी प्रार्थना कर रहे हो वह मुझसे मांगो, मैं प्रसन्न हूँ, सब कुछ तुम्हें दूंगी। मार्कंडे जी बोले, तब राजा ने तो दूसरे जन्म के लिए अक्षय रहने वाला राज्य मांगा और इस जन्म में शत्रु सेना का बलपूर्वक नाश करके अपने राज्य की प्राप्ति का वर मांगा। वैश्य का चित्त तो संसार से खिन्न हो चुका था, इसलिए उस बुद्धिमान ने उस ज्ञान का वर मांगा जिसके द्वार द्वारा संसार का अहंता ममतात्मक आसक्ति नष्ट हो जाए। देवी बोली, हे राजन, थोड़े दिनों तक तुम अपना राज्य पालोगे, कठिनता के बिना ही अपने शत्रुओं का नाश करोगे और वहीं पर तुम्हारा राज्य भी स्थिर हो जाएगा। फिर देहांत होने पर सूर्य देव के अंश द्वारा जन्म पाकर इस पृथ्वी पर आप सावर्णी नाम से मनु होंगे। हे श्रेष्ठ वैश्य, तुमने जो हमसे वर मांगा है मैं उस वर को देती हूँ। मोक्ष प्राप्ति के लिए तुम्हें उस ज्ञान की प्राप्ति होगी। मार्कंडे जी बोले, इस प्रकार देवी जी ने उन्हें अभिलाषित वर दिए। फिर उन दोनों की भक्ति पूर्वक की हुई स्तुति से प्रसन्न होकर तत्काल ही अंतर्ध्यान हो गई। इस प्रकार वह क्षत्रिय और श्रेष्ठ सुरत देवी से वर पाकर फिर सूर्य से उत्पन्न होकर सावर्णी नामक मनु होगा। बोली दुर्गा मैया की जय।